शाम का नज़ारा कितनी खूबसूरत है। तो हे गाइस, नमस्ते, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग ठीक होंगे। devi.guria official challenge में आप लोग का स्वागत है। अभी हो रहे हैं सुबह का 11 बज रहे हैं और मेरी तरफ से आप सबको गुड मॉर्निंग। तो यहाँ पर मैं करती हूँ अपनी खाने की तैयारी। तो देख सकते हैं मैं यहाँ पर ले ली हूँ लहर की दाल और आलू 2 पीस, क्योंकि आज का मेनू है हम लोग का घर में daal Bhat चोखा। तो किस किस को खाना पसंद है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पर मैंने आलू को अच्छे से छील लिया था और मैंने दाल को भी धोकर कुकर में 2-3 सीटी होने तक मैं छोड़ देती हूँ। कुकर का ढकना ही ठीक से नहीं लग रहा था तो मैंने इसको लगा लिया। और इधर देख सकते हैं मीशो की तरफ से मैंने मंगाई थी टिफिन बॉक्स, जो मेरे आए हैं 5-5, और जो मुझे बहुत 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 क्यूट लग रहे हैं देखने में। और इसका स्टील जो है बहुत अच्छा दिया है गाइस। और यहाँ सब प्लास्टिक का ढकना दिया हुआ है। तो आप देख सकते हैं, मैं आप लोग को दिखाती हूँ कितनी अच्छी लग रही है, बहुत बहुत अच्छी है गाइस। तो मुझे तो बहुत पसंद आया। तो चलिए मैं आपको एक एक करके दिखा देती हूँ, क्योंकि एक का अंदर एक अट जा रहे हैं, तो इसीलिए मैं एक एक करके मैं आपको दिखाती हूँ। और इधर देख सकते हैं मैंने एक ही में सारा पैक हो जाता है, इसीलिए मुझे और ज़्यादा ही अच्छा लगा। और ये छोटा सा कार्टून में आया है और ये रहा इसका बिलिंग। ज़्यादा दाम भी नहीं लिया है, 275 रुपीज़ लिया है, मतलब 275 रुपये। तो आप लोग भी मंगा सकते हैं। तो मैं इसको पैकिंग करके साइड रख देती हूँ। अब मैं चलती हूँ बाहर की साइड और देख सकते हैं हमारे यहाँ पे कितनी ज़्यादा धूप है आज। 4-5 दिनों की बारिश के बाद आज धूप उगा है जो बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पर मैंने सारे कपड़े को उठा ली हूँ, क्योंकि नहीं जल्दी उठाने से रंग उसके चले जाते हैं। तो चलिए मैंने सारे कपड़े उठा लिए हैं। अब इसको एक एक करके मैं सारे को भाज करके रख दूँगी साइड में। मैं देख लेती हूँ थोड़ा थोड़ा भीगा भी है, जहाँ यहाँ मेरा नाइटी भी थोड़ा भीगा हुआ था, तो मैंने घर में ही रस्सी टांगे थे, तो घर में ही मैंने दे दिए, जो घर में पंखे के हवा से सूख जाएंगे। तो चलिए मैं यहाँ पे सारे कपड़े को अच्छी तरह से कर देती हूँ अपनी अपनी जगह पे। और देख सकते हैं गाइस बहुत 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 ज़्यादा गर्मी, इतनी इतनी ज़्यादा गर्मी है कि मैं बता ही नहीं सकती। और इधर तब तक मेरा दाल का सीटी भी लग चुका था। और इधर देख सकते हैं कितना सुंदर मेरी दाल बन चुका है। और यहाँ पर मैंने आलू को पहले मैंने निकाल लिया है और दाल को अच्छे से घोट लेती हूँ। और देख सकते हैं लहर की दाल कितनी अच्छी बनी है।
किस किस को लहर के दाल खाने पसंद है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और यहाँ पर मैंने फ़ोरन के लिए जीरा और तेल ले लिए थे और यहाँ देख सकते हैं मैंने फ़ोरन भी दे दी हूँ। अब चलिए मैं इसको फ़ोरन दे दी हूँ और ज़्यादा स्वादिष्ट हो गए हैं दाल। अब मैं इसको कर लूँगी कुकर को खाली, क्योंकि हम लोग कुकर का चावल खाते हैं तो कुकर में ही चावल बैठाएंगे। तो इतना सारा दाल हो चुका है। तो हमने बनाए हैं 3 लोगों के लिए दाल इतनी सारे। और इधर देखिए मैंने आलू को गुड़ने के लिए मैंने जीरा और सूखा मिर्ची और नमक और सरसों का तेल मैंने ले लिए हैं। और इसको अच्छी तरह से मैं गुड़ दूंगी, पहले मिर्ची और जीरा को नमक से, उसके बाद मैं एक एक करके आलू को भी अच्छे से गुड़ लूँगी। और यहाँ देख सकते हैं मेरा चोखा बनके हो चुका है तैयार और खाने में भी बहुत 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 स्वादिष्ट हुई है, क्योंकि मैंने थोड़ा सा चख लिया था पहले ही नमक के कारण कि नमक हुआ है या नहीं। अब यहाँ पर मैंने 3 गोले भी बना दिए हैं चोखे के, क्योंकि 3 आदमी 3 गोले। तो चलिए अब मैं परोस लूँगी खाने। और यहाँ पर मैंने चावल भी ले लिए हैं और कुकर का चावल देख सकते हैं आप लोग कितनी अच्छी हुई है, पूरी खिली खिली सी चावल, क्योंकि मैं कुकर में ही हमेशा चावल बनाती हूँ। तो चलिए अभी बज रहे हैं दोपहर का 2 और मैं ले ली हूँ खाने के लिए। और यहाँ मैंने बनाए हैं, आज का मेनू है daal Bhat chokha और चने की सब्जी, जो सब्जी सुबह में बनी थी नाश्ते में, तो मैं खा लेती हूँ। और खाने के बाद बहुत नींद आ रही थी तो मैं सो गई थी। अभी बज रहे हैं शाम के 5 और देखिए मैं उठ चुकी हूँ और मैंने ले ली है 2 बेदाना, एक प्लेट और एक चाकू, जिसको कटिंग करना है मुझे, क्योंकि बेदाना बहुत दिन 2-3 दिन से रखे हुए थे, सड़ जाएंगे, इसीलिए इसको अच्छी तरह से मैं छुरा लेती हूँ, नहीं तो अंदर अंदर से ऊपर से देखने में बहुत अच्छे लगते हैं, अंदर से सड़े सड़े निकलते हैं, इसीलिए मैं इसको पहले ही छुरा के खा लूँगी। और अभी बज रहे हैं शाम का 5:30, तो एक एक करके मैं सारे छिलके से बेदानों को निकाल देती हूँ और थोड़ी थोड़ी करके खा भी लेती हूँ। ये छिलते छिलते खाने का मज़ा ही कुछ और है। और यहाँ देख सकते हैं मेरे बेदाना छिला चुके हैं और मैंने एक आपेल भी काट लिए थे। तो चलिए मैं पहले खा लेती हूँ बेदाना एंड एप्पल। किस किस को खाना है गाइस आप लोग आ जाइए। खाने के बाद मैं जाऊंगी बाहर थोड़े टहलने के लिए। और ये मैं आ चुकी हूँ बाहर और बाहर का नज़ारा देख सकते हैं गाइस, बहुत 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 ज़्यादा खूबसूरत है। शाम का नज़ारा ये है और आसमान में कितनी अच्छी अच्छी बादल भी छाए हुए हैं, बहुत सुंदर लग रहे हैं। धूप की बादल, मतलब सूरज भगवान की जो परछाई थी वो।
बहुत अच्छी लग रही है। पूरा व्यू मैं आप लोग को दिखाती हूँ। तो मैं थोड़ी सी लेती हूँ टहल, क्योंकि शाम के थोड़े टहलने से शरीर में बहुत फुर्तीले होते हैं। तो गाइस आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक कमेंट सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन दबाना ना भूलें। और यहाँ देख सकते हैं आसमान।